Honda Elevate versus Volkswagen Taigun, कौन सी बेटर कार है आपके लिए? गाइस मैंने दोनों ही कार्स के इंडिविजुअल रिव्यूज़ भी किए हैं, अगर आपको वो देखने हैं तो आप यहाँ पे टैप करके देख सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन में भी जा सकते हो, आपको लिंक्स मिल जाएंगे उनकी। गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। जो भी हम कार सोर्स करते हैं रिव्यूज़ के लिए वो हम कार डीलरशिप से सोर्स करते हैं, तो अगर आपको कोई भी कार खरीदनी हो इनमें से लाइक होंडा की या फिर volkswagen की, तो आप नीचे दिए गए नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हो। आपको जो भी पॉसिबल होगा बेस्ट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा शोरूम की तरफ से। और taigun पे भी अभी डिस्काउंट चल रहा है तो आप वहाँ पे भी कांटेक्ट कर सकते हो अगर आपको लेनी है तो। गाइज इस वीडियो में हम ये सारी चीज़ें देखने वाले हैं और सारे जो सेक्शंस है वो टाइम से भी मार्क है, अगर आपको वो सेक्शन देखना है तो आप यहाँ से भी जा सकते हो। सो गाइस सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं डायमेंशंस एंड Design के बारे में। और डायमेंशन वाइज क्लियरली यहाँ पे elevate विनर बन के सामने आती है क्योंकि इसके डायमेंशंस काफ़ी ज़्यादा है Volkswagen Taigun and Skoda Kushaq से। इसकी लेंथ ज़्यादा है, विड्थ, हाइट सब कुछ ज़्यादा है। व्हील बेस taigun का थोड़ा सा ज़्यादा है, लगभग 1 mm का ही फ़र्क है। 220 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है elevate में। और रोड प्रेजेंस भी एक अच्छा खासा देती है because it has the boxy design, तो डेफिनेटली आपको रोड प्रेजेंस काफ़ी अच्छा मिल जाता है elevate में। लेकिन अगर हम taigun की बात करें तो taigun में आपको एक क्रॉस ओवर वाली वाइब आने वाली है उसके लुक्स को देख के, लेकिन वो भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो आप वैसे तो लुक सब्जेक्टिव है बट ओवरऑल the design आप अगर देखोगे तो elevate थोड़ी सी बड़ी लगती है। गाइस दूसरा है the space. तो Space में क्लियर विनर है होंडा, क्योंकि जो Space मैनेजमेंट होंडा करता है वो I don't think any car brand does. इसमें आपको अच्छी लेग Space मिल जाती है दोनों ही रोज़ में, प्लस आपको 458 लीटर्स का बूट Space मिलता है। This is the segment best boot space offered in the Honda Elevate. उसके बाद अगर हम taigun की बात करें तो taigun में भी आपको अच्छी खासी Space मिल जाती है। बूट आपको ज़रूर छोटा मिल जाता है, लेकिन लेग Space वगैरह में इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन honda elevate का जो बूट Space है वो डेफिनेटली बेटर है। गाइस इंजन की बात करें तो इंजन में आपको दोनों ही में बहुत ही अलग ऑप्शंस मिल जाते हैं। जो आपकी होंडा है उसमें आपको 1.5 लीटर का iVTEC engine मिलता है, जो कि आपको पता ही है कि कितना रेव हैप्पी वगैरह चलता है। 7000 RPM तक भी ये रेव हो जाता है। रेड लाइन इसकी कमाल की है, जो इसका टॉप एंड परफॉर्मेंस है कमाल का है। इसमें आपको मिल जाता है 120 horse power and 145 newton metres का टॉर्क। वेरएज अगर हम taigun को कंपेयर करें तो मैं उसका 1 लीटर का ही कंपेयर करूंगा, क्योंकि जो 1.5 वाला है उसको कंपेयर करने का कोई मतलब नहीं है। और taigun का 1 लीटर इंजन लगभग 115 हॉर्स पावर बनाता है और लगभग 178 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क बनाता है। तो टॉर्क में ही जीत जाता है, लेकिन पावर में होंडा का इंजन बेटर है। तो डेफिनेटली बहुत ही रेव हैप्पी होंडा का इंजन चलता है। लेकिन अगर आपको टॉर्क ही इंजन पसंद है, मतलब इनिशियल टॉर्क, अगर आपको टर्बो इंजन चलाने की आदत है उसमें मज़ा आता है, तो डेफिनेटली आपको जो taigun का 1 लीटर का इंजन है वो भी काफ़ी अच्छा लगने वाला है। That engine also performs very well. Turbo lag भी उतना ज़्यादा है नहीं। ड्राइव वाले सेक्शन में हम ज़्यादा बात करेंगे इसके प्रॉपर ड्राइविंग फील के बारे में। और गियर बॉक्स आपको दोनों में ही ऑटोमेटिक मिल जाते हैं। एक में आपको मिलता है टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक और दूसरे में elevate में आपको मिल जाता है CVT gear box. तो दोनों ही अच्छे हैं। अगर हम माइलेज की बात करें तो CVT में आपको बेटर माइलेज मिल सकता है। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको इतना अच्छा माइलेज नहीं मिलेगा because of the torque converter. बहुत सारे जो लॉसेस वो फ्लूइड की वजह से हो जाते हैं। अगर हम बात करें इंटीरियर की, तो दोनों ही काफ़ी अच्छे इंटीरियर है। इसमें कोई भी विनर चूज़ करना बहुत ही मुश्किल है। ये बहुत ही ज़्यादा सब्जेक्टिव है, किसी को कोई इंटीरियर ज़्यादा पसंद आ सकता है, किसी को नहीं। दोनों ही काफ़ी अच्छे हैं मेरे हिसाब से। बट होंडा का I guess थोड़ा सा आपको सॉफ्ट टच मटेरियल ज़्यादा मिल जाते हैं। जो डैशबोर्ड वगैरह है उस पर भी आपको सॉफ्ट टच मिल जाता है। तो उसके बाद बात करेंगे आप सेफ्टी में। सेफ्टी में क्लियर विनर आपको VW लगने वाला है because of the 5 star rating. तो सेफ्टी में no problems at all in the VW। Honda में भी काफ़ी अच्छी सेफ्टी मिल जाती है। जो प्लेटफॉर्म है यानी कि जो सिटी का प्लेटफॉर्म है वो 4 स्टार लाया था, तो आप वही पकड़ के चल सकते हो। बट डेफिनेटली taigun की जो बिल्ड क्वालिटी है वो आपको दिख के भी आती है कि भाई बहुत ही ज़्यादा मजबूत वगैरह है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं ड्राइव के बारे में। स्टार्ट करते हैं केबिन इंसुलेशन से। तो केबिन इंसुलेशन आपको दोनों में ही कोई बहुत खास नहीं मिलता, लेकिन होंडा में आपको डेफिनेटली जो taigun है उससे कम मिल जाता है। होंडा में आपको लाइक रोड नॉइज़ काफ़ी आती है, ये मैंने नोटिस किया है। अगर आप हाईवे पे चल रहे हो तो जो साइड की कार्स है उनकी भी नॉइज़ आपको आ जाती है। इंजन की जो साउंड है वो उतनी ज़्यादा नहीं आती, बट जो दूसरे जो कार्स है या फिर रोड नॉइज़ है वो ज़रूर आपको आ जाती है अंदर। तो साउंड इंसुलेशन होंडा की डेफिनेटली कोई भी USP नहीं रही है कभी भी, तो वो एक नेगेटिव है उसका। बाकी अगर हम बात करें taigun की, तो taigun में आपको होंडा से तो काफ़ी अच्छी साउंड इंसुलेशन मिल जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं विजिबिलिटी के बारे में। तो दोनों में ही आपको काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी मिल जाती है, लेकिन एक पॉजिटिव मैं होंडा को देना चाहूँगा because उसमें आपको बॉक्सी स्ट्रक्चर मिल जाता है, तो उसकी वजह से आपको बोनेट पूरा ही दिख जाता है। और उसके जो मिरर्स है ना भाई, मतलब इतने वाइड दिखते हैं ना, उसका फील्ड ऑफ व्यू इतना वाइड है, इतने जो उसकी साइज़ भी है ना काफ़ी बड़ी है, तो उसमें इतना ज़्यादा व्यू कवर हो जाता है ना, तो ये एक काफ़ी अच्छा पॉजिटिव है। मतलब ब्लाइंड स्पॉट्स बहुत कम बनते हैं इस गाड़ी में। पिलर्स की साइज़ भी है ना ज़्यादा मोटे पिलर्स नहीं है, तो है ना बहुत ही कम ब्लाइंड स्पॉट इसमें बनते हैं। तो visibility wise 1 point goes to the Elevate। तो अब बात कर लेते हैं ओवरऑल जो ड्राइविंग फील आता है उसके बारे में। तो होंडा का जो इंजन है वो बहुत रेव हैप्पी चलता है। आप उसको रेव करो 7000 RPM तक रेव करो, 5000 RPM, 6000, मतलब अगर आप उसको रेव करना चाहोगे तो वो बिल्कुल निराश नहीं करता। taigun का जो इंजन है वो आपको टर्बो चार्ज मिल जाता है, तो डेफिनेटली उसमें आपको जो टॉर्क है वो ज़्यादा मिलता है। टर्बो इंजन का क्या है, जैसे ही टर्बो किक इन होता है वैसे ही वो आपको टॉर्क दे देते हैं, मैक्स टॉर्क आउटपुट आपको मिल जाता है। तो उसके वजह से जो taigun का जो फील है ना चलाने का, वो ऐसा है कि है ना उसका मिड रेंज बहुत स्ट्रॉन्ग है। जब आप सिटी में चल रहे हो, आप लाइक सेकंड थर्ड गियर पे हो, 40 की स्पीड है, जैसे ही आप पंजा दबाओगे भाई वो गाड़ी रुकती ही नहीं है, इतनी स्ट्रॉन्ग मिड रेंज है उसकी।
ऑन the other hand अगर हम elevate की बात करें तो elevate में कैसा है कि आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन वो रेव जैसे ही पकड़ती है, जैसे ही वो 7000 RPM तक पहुंच जाते हैं रेव्स, फिर आपको बहुत अच्छा पावर एंड बहुत अच्छा टॉर्क मिल जाता है। लेकिन वही है, जो आपकी हाई एंड परफॉर्मेंस है, टॉप एंड परफॉर्मेंस, उसमें आपको elevate आउट परफॉर्म कर देगी taigun को, और taigun मिड रेंज में बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो ऑन पेपर तो है ना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है टाइमिंग्स में, बट जो ड्राइविंग फील है ना उसमें बहुत डिफरेंस है। elevate को है ना मैं कार्स का R15 मानता हूँ। R15 कैसे बहुत रेव हैप्पी चलती है, वैसी ये elevate है, वैसी ये बहुत ही रेव हैप्पी चलती है और बहुत अच्छा रेड लाइन करती है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं स्टीयरिंग फीडबैक के बारे में। स्टीयरिंग फीडबैक दोनों में ही बहुत अच्छे नहीं है। I don't think मैं इसमें कोई विनर चूज़ कर पाऊँगा क्योंकि दोनों में बहुत ही एवरेज स्टीयरिंग फीडबैक है। बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस इंस्पायर नहीं करते। दोनों की हैंडलिंग है ना ठीक ठाक सी है, मतलब बहुत कुछ अच्छी नहीं है। अगर हम प्रॉपर हैंडलिंग की बात करें तो थोड़ी सी बेटर आपको taigun की लग जाएगी, क्योंकि उसमें जो स्टेबिलिटी वगैरह है वो थोड़ी सी ज़्यादा आपको मिल जाती है, और elevate में आपको थोड़ा सा कंफर्ट ज़्यादा मिल जाता है। तो कंफर्ट वाइज elevate बहुत ही आउट परफॉर्म कर देती है taigun को। बट जो हाई स्पीड हैंडलिंग है वो आपको volkswagen में थोड़ी सी बेटर मिल जाएगी, क्योंकि वो लगती है यार, मतलब उसमें है ना ऐसा फील होता है जो चलाते हो ना तब 80 के बाद भी है ना ऐसा लगता है it has like 70% of power left, ऐसा फील होता है आपको जब taigun चलाते हो। मतलब ऐसा लगता है कि है ना ये तो अभी तक है ना चली ही नहीं है कुछ। 80-100 के बाद भी ना वो काफ़ी तेज़ी से ही एक्सेलरेट करती है, और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा पॉजिटिव है उसका। elevate का भी वैसे ही है, elevate भी थकती नहीं है बिल्कुल भी, उसका भी इंजन बहुत रेव हैप्पी है। बट अगर हम हाई स्पीड हैंडलिंग की बात करें तो Taigun would be the winner, और उसके जो स्टिफर सस्पेंशन है वो उसको ज़्यादा हेल्प कर देते हैं इसमें। अब बात करते हैं सस्पेंशन की, तो elevate है उसमें आपको सॉफ्ट सस्पेंशन मिल जाते हैं, taigun में आपको स्टिफ मिल जाते हैं। सॉफ्ट है elevate में तो भाई कंफर्ट बहुत अच्छा मिल जाता है आपको elevate में, और स्टिफ है तो इतना ज़्यादा कंफर्ट मिलता नहीं है। जो ख़राब रास्ते हैं वो है ना पूरे शॉक्स आपको अंदर आ जाते हैं। अगर आप शार्प कुछ एज अगर क्रॉस करोगे तो वो सारे जो झटके हैं वो आपके स्टीयरिंग में आएंगे, और स्टीयरिंग में आए तो फिर आपके बॉडी पे भी आ जाएंगे। वैसे आपको elevate में बिल्कुल नहीं आते। जो सस्पेंशन है वो सॉफ्ट है तो वो है ना वो सारे झटके वो एब्जॉर्ब कर लेता है और आपको स्टीयरिंग में कोई भी झटका नहीं आता। तो माइलेज की अगर हम बात करें तो माइलेज में आपको क्लियर विनर आपको taigun में मिल जाएगा, क्योंकि taigun में आपको एक सिलेंडर ही कम मिल जाता है, 3 सिलेंडर इंजन वर्सेस 4 सिलेंडर इंजन, और 1 लीटर का इंजन वर्सेस 1.5 लीटर का इंजन। जो आपको माइलेज है वो आपको taigun में बेटर मिलेगा, और elevate में आपको यार ज़्यादा अच्छा माइलेज नहीं मिलता। मतलब 15 का माइलेज कंपनी क्लेम करती है, बट I think city में आपको 10 से 12 के बीच में मिलना चाहिए, हाईवे पे आपको 15 से ऊपर मिल सकता है। और अगर हम taigun की बात करें तो taigun में हमें मिल जाता है लगभग 10 से 12 का माइलेज सिटी में, और हाईवे पे ये लगभग 18 तक का चले जाता है। तो this is the mileage figures of the both cars, but Taigun थोड़ा सा बेटर परफॉर्म करेगी। तो ये सब पूरी बातें तो हो गई, अब बात करते हैं यूनिक फीचर्स के बारे में, यानी कि होंडा में ऐसे कौन से यूनिक फीचर्स मिल जाते हैं जो आपको taigun में नहीं मिलते, और taigun में कौन से ऐसे यूनिक फीचर्स है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे होंडा के बारे में, तो होंडा में आपको मिल जाता है एक काफ़ी यूनिक फीचर जो कि है एडास। तो होंडा सेंसिंग फीचर का नाम है और 6 फीचर्स उसमें आपको मिल जाते हैं। तो सबसे पहला है कोलिजन ब्रेकिंग मिटिगेशन सिस्टम, यानी कि जो इमरजेंसी ब्रेकिंग होती है एडास की वो, lane keep warning and lane keep assist, फिर lane departure warning, lane departure assist, फिर आपको मिल जाता है लीड कार डिपार्चर असिस्ट, फिर हाई बीम असिस्ट। ये सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं I think Honda Elevate में। तो होंडा में आपको ऑल LED setup मिल जाता है, यानी कि फॉग लैम्प्स भी आपको LEDs में मिल जाते हैं। taigun में वैसा नहीं है, taigun में आपको थोड़े कई जगह पे है ना हेलोजन्स यूज़ किए गए दिख जाएंगे। होंडा में आपको मिल जाता है analogue plus digital MID, 8 speakers आपको मिल जाते हैं एंड कनेक्टेड कार फीचर्स भी आपको मिल जाते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं Volkswagen में आपको कौन से यूनिक फीचर्स मिलते हैं। तो सबसे पहला जो यूनिक फीचर है वो है वेंटिलेटेड सीट्स। तो यार ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है जो आपको elevate में नहीं मिलता बट आपको taigun में मिल जाता है। और आपको मिल जाता है 4 इयर्स की वारंटी ऑन 1 लाख किलोमीटर्स। होंडा में आपको 3 इयर्स की वारंटी मिलती है और अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी मिल जाती है। तो गाइस अब Verdict की बात कर लेते हैं। तो गाइस जो Volkswagen Taigun का टॉप मॉडल है वो होंडा के टॉप मॉडल से थोड़ा सा हाई प्राइस चले जाता है, यानी कि 20 लाख से भी ऊपर चले जाता है। होंडा का जो ZX model है टॉप मॉडल, वो थोड़ा सा आपको कम प्राइस में मिल जाएगा, लेकिन उसमें आपको एडास जैसे फीचर्स भी मिल जाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर्स है, ऑटोनोमस फीचर्स भी आपको मिल जाते हैं। एक जो फीचर वेंटिलेटेड सीट्स वो आपको होंडा में नहीं मिलता, I don't know why but they should have done this. तो अगर आपको ज़्यादा फीचर लोडेड कार चाहिए तो डेफिनेटली आप होंडा की तरफ जा सकते हो। और अगर आपको टर्बो वाली परफॉर्मेंस ज़्यादा पसंद आती है तो आप डेफिनेटली Volkswagen Taigun की तरफ जा सकते हो, उसकी परफॉर्मेंस भी बहुत ही कमाल की आपको मिल जाती है। अगर आपको एक परफेक्ट फैमिली कार चाहिए जिसमें आपको कंफर्ट भी मिले, फिर Space भी अच्छी मिले और अच्छा इंजन, अच्छा mileage and overall better reliability मिले और होंडा का बड़ा सर्विस नेटवर्क भी मिले, तो डेफिनेटली आप Honda Elevate की तरफ जा सकते हो। वो एक काफ़ी बेटर चॉइस बन जाती है इस केस में, because बहुत सारी चीज़ें वो ऑफर कर देती है। तो गाइस अगर आपको कोई भी कार खरीदनी है तो नीचे दिए गए नंबर्स पे आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो। And if you like this video then do hit the like button and do subscribe to my channel and thanks for watching. ऐसे बहुत सारे वीडियोस हम वीकली आपके लिए लाते रहते हैं। So guys thanks for watching.